हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे पादप कोशिका में उत्पन्न विभिन्न प्रकार के दाब। टॉपिक को ध्यान से समझेंगे, उसके बाद में आप किसी भी DPP को निकालेंगे तो आपको समस्या नहीं आएगी। देखिए, पादप कोशिका में उत्पन्न विभिन्न प्रकार के दाब की बात यहां करने जा रहे हैं कि सबसे पहले हम बात करेंगे स्फीत दाब, आसुन दाब भी बोलते हैं। देखिए, ये आपको दर्शाया गया है, ये TP किसको बता रहा है? स्फीत दाब को, टर्गर प्रेशर। ये देखिए, देखिए सजीव पादप कोशिका में अंतःप्रासन क्रिया के कारण कोशिका का आयतन बढ़ता है। कि जब अंतःप्रासन क्रिया होगी तो विलायक के अणु कोशिका के अंदर आएंगे तो कोशिका का आयतन क्या होगा? बढ़ेगा। फलस्वरूप कोशिका द्रव के द्वारा कोशिका भित्ति पर, कोशिका भित्ति पर या कोशिका झिल्ली पर मान लो, ये देखिए कोशिका भित्ति पर भीतर से बाहर के लगने वाले दाब को स्फीत दाब बोलते हैं। कि ये दाब लग रहा है, ये कौन सा दाब है? स्फीत दाब, टर्गर प्रेशर। तो हम शॉर्ट में कह सकते हैं कि कोशिका द्रव के द्वारा अंदर से बाहर की ओर लगने वाले दाब को क्या कहा जाता है? स्फीत दाब, TP. एक स्लथ कोशिका का स्फीत दाब क्या होता है? शून्य होता है। स्लथ यानी पिचकी हुई, ये मान लो जैसे हम बात करें किशमिश की, तो उसके ऊपर स्फीत दाब क्या होगा? शून्य होगा। जबकि एक स्फीत कोशिका है, स्फीत यानी फूली हुई, उसका TP का मान क्या होगा? अधिकतम होगा। तो ये था TP यानी अंदर से बाहर की ओर कोशिका भित्ति पर लगने वाले दाब को क्या बोलेंगे? स्फीत दाब बोलेंगे। अब नंबर दो बात करेंगे भित्ति दाब, वाल प्रेशर। देखिए आप ये देख रहे हैं, ये इसके विपरीत है, WP, वाल प्रेशर। जब पादप कोशिका स्फीत अवस्था में होती है, जब पादप कोशिका स्फीत अवस्था में होती है तो कोशिका भित्ति के द्वारा कोशिका द्रव, कोशिका द्रव या कोशिका झिल्ली पर, कोशिका झिल्ली पर एक दाब प्रयुक्त होता है जो स्फीत दाब का विरोध करता है, उसे बोलते हैं भित्ति दाब, वाल प्रेशर बोलेंगे। भित्ति दाब स्फीत दाब के विपरीत दिशा में लगता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। ये भित्ति दाब होगा, स्फीत दाब के विपरीत दिशा में लगता है, जो कोशिका को फटने से बचाता है। तो ये है WP, यानी TP के ठीक विपरीत क्या लग रहा है? WP, वाल प्रेशर लग रहा है।
नंबर तीन हम बात करें परासरण दाब, ऑस्मोटिक प्रेशर, ओपी। ओपी क्या है? देखिए ओपी की बात करेंगे, ऑस्मोटिक प्रेशर। तो ओपी क्या है? वह दाब जो शुद्ध जल यानी विलायक को अर्धपारगम्य झिल्ली के दूसरी ओर उपस्थित विलयन में जाने से रोकने के लिए आवश्यक होता है, उसे क्या कहा जाता है? परासरण दाब, ओपी बोलेंगे, ऑस्मोसिस प्रेशर बोलेंगे। किसी विलयन, किसी विलयन का परासरण दाब विलायक में उपस्थित विलय के अणु की संख्या के क्या होता है? समानुपाती होता है। देखिए ओपी है परासरण दाब तथा स्फीत दाब जो पढ़ चुके हैं, ये स्फीत दाब दोनों परासरण क्रिया के कारण उत्पन्न होते हैं कि ओपी और TP दोनों परासरण क्रिया के कारण ही उत्पन्न होते हैं। शुद्ध जल का परासरण दाब हमेशा क्या होता है? शून्य होता है। याद रखें, ये अच्छा क्वेश्चन है कि शुद्ध जल का परासरण दाब हमेशा क्या होता है? शून्य। तो ये था TP, WP और ओपी। अब इन सभी दाबों के अंदर हम संबंध भी पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको अगले पेज के ऊपर लेकर चलता हूं, इन लाइनों को इरेज कर देता हूं जिससे आपको समझने में भी आसानी होगी। देखिए हम बात करेंगे विसरण दाब न्यूनता, या जिसे हम कहेंगे DPD. देखिए विसरण दाब न्यूनता क्या है? डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट, या शॉर्ट में हम क्या बोलते हैं? DPD बोलते हैं, या विसरण दाब न्यूनता। शुद्ध जल का विसरण दाब अधिकतम होता है। यदि शुद्ध जल में विलय पदार्थ के कुछ अणु मिला दिया जाए तो विलयन का विसरण दाब शुद्ध जल से कम हो जाता है। अतः शुद्ध जल व विलयन के विसरण दाब में अंतर पाया जाता है। हम इस DPD की बात करें, विसरण दाब न्यूनता क्या है? समान ताप व वायुमंडलीय दाब पर विलयन के विसरण दाब तथा शुद्ध जल के विसरण दाब में मिलने वाले अंतर को उस विलयन की विसरण दाब न्यूनता यानी DPD बोलते हैं। विसरण दाब न्यूनता को चूषण दाब एसपी यानी सक्सेशन प्रेशर भी कहा जाता है। याद रखें इसको एक प्रकार से हम क्या बोलते हैं? एसपी के नाम से भी जानते हैं, चूषण दाब।
देखिए दूसरे शब्दों में विसरण दाब न्यूनता कोशिका में जल की मांग है। याद रखें, कोशिका में जल की मांग, डिमांड, एक प्रकार से क्या है, विसरण दाब न्यूनता है। यानी किसी कोशिका की जल की मांग अधिक है, इसका मतलब उसकी DPD अधिक है। ये आपको ध्यान रखना है। मेन आपको याद रखना जल की मांग। एक पूर्ण श्लथ कोशिका में DPD का मान अधिकतम होता है। एक पूर्ण श्लथ कोशिका में DPD का मान क्या होगा, अधिकतम होगा। जैसे हम बात कर रहे थे किशमिश की, उसके लिए DPD का मान क्या है, अधिकतम, उसकी जल की मांग है। जबकि एक स्फीत कोशिका में DPD का मान क्या होता है, शून्य होता है। यदि अंगूर की बात करें उसके लिए DPD का मान क्या है, शून्य है, क्योंकि उसकी जल की मांग नहीं है। तो इसके आधार पर आप पहचान लेंगे कि जल की मांग के आधार पर परासरण दाब, परासरण दाब तथा स्फीत दाब दोनों के बीच का अंतर विसरण दाब न्यूनता कहलाता है। तो हम कह सकते हैं कि DPD बराबर DPD बराबर ओपी माइनस TP, ये ओपी है और माइनस TP, ये विसरण दाब न्यूनता है। यानी परासरण दाब और स्फीत दाब इन दोनों का अंतर क्या होता है, DPD होता है। DPD तथा अन्य दाबों में जो संबंध है उसके लिए आपको याद रखना है कि DPD बराबर क्या होता है, ओपी माइनस TP, ये आप ध्यान रखेंगे। देखिए इस ग्राफ को आप समझेंगे पहले, क्योंकि मैं आपको थ्योरी समझा रहा था, लेकिन ग्राफ को समझिए। परासरण दाब ये है ओपी है, ये क्या है ओपी, और ये स्फीत दाब है, यानी एक प्रकार से क्या है TP है। और यहां पर कोशिका स्फीत कोशिका है और यहां पर एक श्लथ कोशिका है, यहां पे श्लथ मानना है, द लिखा हुआ है श्लथ कोशिका यहां मानो, और यहां एक प्रकार से किसको बताएगा, स्फीत कोशिका को। देखिए आप देख रहे हैं, और ये बीच में वाला है, ये वाला आप देख रहे हैं, ये बीच वाला एरिया जो तीर के निशान से इंडिकेट किया गया, ये विसरण दाब न्यूनता DPD को बता रहा है। अब देख रहे हैं कि आप देख रहे हैं धीरे धीरे परासरण दाब क्या होता आ रहा है, कम होता आ रहा है कोशिका, कोशिका के ऊपर, और इधर से आप देख रहे हैं स्फीत दाब कोशिका के ऊपर क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। लेकिन एक स्थिति आती है, ऐसी आती है कि TP बराबर ओपी, क्या है, TP बराबर ओपी, कि यहां पर TP बराबर क्या हो गया, ओपी हो गया। तो उस कंडीशन में कोशिका क्या होगी, स्फीत अवस्था में होगी, कि जब क्या होगा, TP बराबर क्या होगा, ओपी, तो उस कंडीशन में कोशिका क्या होगी, स्फीत होगी। याद रखें, तो आपको बताया गया था कि एक स्फीत कोशिका के लिए, एक कोशिका कैसी है, स्फीत है, और स्फीत कोशिका होती है उसके लिए DPD का मान क्या होता है, शून्य होता है। DPD का मान क्या होगा, शून्य होगा।
जबकि एक कैसी कोशिका है, स्लत है। देखिए यहां पर DPD क्या हो गया, शून्य हो गया। यहां पे जाके DPD क्या हो गया, शून्य हो गया। लेकिन एक कोशिका कैसी है, स्लत कोशिका है। और यहां स्लत कोशिका के लिए आप देखेंगे तो इस स्लत कोशिका के लिए ये देखिए DPD का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। ये DPD का मान अधिकतम है और यहां पर दोनों जाकर मिल गए तो यहां पर क्या DPD का मान क्या है, शून्य है। कि यहां देखो इधर आ रहे हैं तो DPD क्या होती आ रही, कम होती आ रही है, और यहां पर आके DPD क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। तो हम कह सकते हैं स्फीत कोशिका के लिए DPD का मान क्या होता है, शून्य। जबकि एक कोशिका कैसी है, स्लत है, और इसके लिए आप देख रहे हैं DPD का मान क्या है, अधिकतम है। तो हम कह सकते हैं DPD बराबर ओपी माइनस TP. लेकिन आपने पढ़ा है कि TP बराबर क्या होता है, WP होता है, क्योंकि आपको ध्यान स्फीत दाब और भित्ति दाब दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में लगते हैं। तो हम ये भी कह सकते हैं DPD बराबर ओपी माइनस WP. एग्जाम में पूछ लिया जाएगा, याद रखें, गलत ऑप्शन दिया होगा और आपको पहचानना होगा निम्न में से असत्य कौन सा है। तो आप पहचान लेंगे DPD बराबर ओपी माइनस TP, DPD बराबर ओपी माइनस WP, या इसको पक्षांतर भी कर सकते हैं। आपसे भी पूछ सकता है DPD माइनस ओपी और बराबर माइनस TP, ये पक्षांतर करके आप निकाल सकते हैं, फॉर्मूला बना सकते हैं। देखिए इससे संबंधित क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं, जैसे एक पूर्ण शरत कोशिका के लिए DPD का मान कितना होता है, तो आप बताएंगे अधिकतम होगा। इसी प्रकार से और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि एक पूर्ण स्फीत कोशिका के लिए DPD का मान कितना होता है, तो आप क्या बताएंगे, शून्य होगा। या ये पूछ लिया जाए विस्तरण दाब, न्यूनता, परासरण दाब तथा स्फीत दाब में सम्बंध स्थापित करने वाले सूत्र लिखिए, तो आप लिखेंगे DPD बराबर ओपी माइनस TP. इसी प्रकार से और क्वेश्चन पूछा जाए, एक स्फीत कोशिका के लिए TP का मान अधिकतम, TP का मान होगा, तो आप TP का मान यहां से देख के बता देंगे कि एक स्फीत कोशिका है उसके ऊपर TP का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। और एक कोशिका कैसी है, एक कोशिका के लिए TP का मान कितना होता है, शून्य होता है। सलत कोशिका के लिए याद रखें, एक सलत कोशिका के लिए TP का मान क्या होगा, शून्य होगा। तो ये था अपना पादप कोशिका में उत्पन्न विभिन्न प्रकार के दाब व उनके बीच में संबंध। वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक व सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।